महरास्ट्र के तेष तर्रार पुलिस ऑफिसर अभ राज़नीति में अपनी किसमत आजमाएंगे कभी अंडरवल्ड को थर्राने वाले प्रदीप शर्मा ने गुरवार को महरास्ट्र पुलिस सेवा से इस्निफ़ा दे दिया बताया जा रहा है कि प्रदीप शर्मा महारास्ट में आने वाले विधानसवा चुनाओं में शिवसेना की टिकिट से चुनाओं में उतर सकते हैं प्रदीप शर्मा के नाम सो से ज्यादा एनकाउंटर का रिकॉर्ड दर्ज है इसके साथ ही उन्हें अंडरवर्ड के नेटवर्ग की अच्छी जानकारी है ठाने क्राइम ब्रांच में रहते हुए उन्होंने कई महत्वपूंड केस सुलचाए हैं प्रदीप शर्मा इस समय ठाने क्राइम ब्रांच में पोस्टेड हैं 1943 में प्रदीप शर्मा ने महरास्ट पुलिस जोइन की थी उनके बेच में दो और धुरंदर एनकाउंटर स्पेशलिस्ट शहीद विजय सालसकार और प्रफुल थे प्रदीप शर्मा प्रफुल और शहीद विजय सालसकार तीनों महरास्ट पुलिस के 1943 बेच के अफसर थे ये तीनों ही अफसर बनमाशा को धेर करने के मामले में पूरे देश के लिए आदर्श रहे और यही कारण हैं कि 1943 के बेच को महरास्ट पुलिस का कीलर बेच कहा जान है इन एंकाउंटर्स को लेकर बॉलीवूट में भी कही फिल्में बनी इन फिल्मों में अब तक 56 फिल्म बहुत फेमस हुई इस फिल्म में नाना पाटेकर ने एंकाउंटर स्पेशलिस्ट दया नायक का रोल निभाया था 2008 में प्रदीप शर्मा पर लखन भहिया गैंस्टर का फेक एंकाउंटर करने का आरोप लगा और उन्हें सस्पेंड कर दिया गया इसके बाद 13 अन्य पुलिस वाले गिरफतार और सस्पेंड हुए कोट से केस जीतने के बाद 2013 में वह फिर सर्विस में वापस आये प्रदीप शर्मा उस समय चर्चा में आये जब 2017 में उन्होंने दाउद इब्राहिम के भाई इकबाल कासकर को गिरफतार किया था